परणाव, एक विनती है आप से कही है राचन? पिछले कई दिनों से तेरे स्वपन में तेरे पिताश्री आ रहे है नहीं ब्रामणों से भी इसकार्थ पूचा तो उनका कहना था कि तुम्हारे पिताश्री को शांती नहीं मिली उनके लिए पूजा करनी होगा, यग्य संपन करना होगा आप तो परमग्यान का सवरूप है तो विनती है आप से कि पूजा विधी आप ही के हाथों से हो जो मेरे पिताश्री तक पहुचे है, उन्हें मुक्ती मिले जीवन मरन के इस चक्र से वो मौक्षवाल है अवश्य राजन आप मिट्टी के दो घड़े मंगवाईए एक में घी भरवाईए और एक घड़े में कंकट पत्थर भरवाईए और उन दोनों घड़ों के मूँ कपड़े से बन्तवा दीजे और उन्हें लेके नदी के तक पराईए मैं वहीं आपकी परितिक्षा करूँ मैं भी असका प्रबंद करता हूँ महाराज महाराज अब आप इन डोनों घड़ों को पानी में डाल दीजे महाराज अब इन दोनों घड़ों को आप तोड़ दीजी महाराज अब आप ध्यान से देखिए गी उपर उड़ पानी पर तैरने लगा अब बताइए मेरे या किसी और के पुजा पाट करने से क्या ये घी नीचे बैठ सकता है असंभव ये तो घी का सौभावी नहीं सत्य कहाब उसी प्रकार किसी भी पूजा पाट विदिविदान कर्म कांड के द्वारा पानी के अंदर डूबेवे कंकर पथर क्या उपरा तैर सकते हैं नहीं बुद ये तो प्रकरती के नियम के विरुद हैं तो हम प्रकरती से भिनने कैसे हूँ हम भी तो प्रकरती का ही रूब हैं सत्य कावत एक सत्य ये भी है राजन जदी हमारे पूर्वजों ने अपने जीवन काल में कंकड पत्थर बोएं दुश कर्म कियें तो वो स्वभाविक ही कंकड पत्थर की तरह नीचे बैठ जाएंगे और यदि उन्होंने अपने जीवन काल में सत्कर्म कियें तो स्वभाविक ही घी की तरह उपरा तैरने लगेंगे जब वोएंगे वही काटी परन्तु इस शरीर रूपी जीवनकाल में ही नहीं अपिद्धु इस शरीर रूपी जीवनकाल के पश्चात वाली यात्रा में भी हम जैसे कर्म करेंगे वैसा ही फल मिलेगा अब बताईए इस प्रकर्ती के नियम को कोई पूजा पाठ कर्म कांड विधी विधान यग्य हवन मिटा सकता है राजन मैं भी इसको नहीं बदल सकता ह। केवल अच्छे कर्म ही मनुष्य की मुक्ति का धुवार खुलेंगे यह कैसी तलवार है आपके हाद में तो एक शण में सारे जूट काटी किवल ग्यान को प्रकाशित करती है ना जाने कितने जन्मों और भड़कता है यदि आपकी किरपा ना होती इस एक शण में आपने अद्रिश्य तलवार से मेरे आंकार का सर भी काट दिया धन्य है अब्रभब